प्सक्राइब करें साहिल् फ्रीडिस यूटूब चैनल को शाथ में पाये धेर सारा इनाम और इस वीडियो को भी लाइक जरूर करके सेयर करें अगर आप अपने घर को बनाना चाहते हैं सिनेमा हौल, सिनेमा हौल जैसा मजा लेना चाहते हैं अपने घर की दिवार पे बड़ी बड़ी फिल्मों को देखना चाहते हैं आप अपनी घर की दिवार पे सिनेमा हॉल जैसा मज़ा आने वाला है क्योंकि दोस्तो इस भागम भाग जिन्दकी में टाइमी ने मिलता कि कोई तीन घंटा जाके सिनेमा हॉल में बैठे और फिल्मों को देखे तो दोस्तो आज मैं आप सभी के लिए लेके आया हूँ मिनी प्रोटेबल एलेडी प्रोजेक्टर तो दोस्तो यहां पर आप देख सकते हैं एक टूठाउजन मिनी प्रोजेक्टर एक जवजस्त प्रोजेक्टर लेके आया हूँ दोस्तो आपके सेटप बॉक्स के रेट में ये प्रोजेक्टर मिल जाता है और ये प्रोजेक्टर आप लगा देंगे तो दोस्तों आप सिनेमा हॉल का मज़ा अपनी घर की दिवार पे ले पाएंगे एकदम बिल्कुल फ्री अब आपको LED TV भी लेने की जरूरत नहीं है आप अपने सेटप बॉक्स से भी कनेक्ट कर सकत हैं इसे कनेक्ट करके मैं इस वीडियो में दिखाने वाला हूँ और यहां पे इस प्रोजेक्टर इस प्रोजेक्ट के साथ हमें क्या क्या मिलता है वो पूरी जानकारी दोस्तों पूरी सेटिंग के साथ इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा घर की दिवार पे दोस्तों अब आप बना सकते हैं अपने घर को सिनेमा हॉल मज़ा आने वाला है दोस्तो ये वीडियो बहुत ही बढ़िया होने वाली है क्योंकि दोस्तो एक एंटिक प्रोजेक्ट मैं लेके आया हूँ यहाँ पे देख सकते हैं ट्रांस जी का ये मीनी एलेडी प्रोजेक्टर है तो चलिए दोस्तो इसे फटा फट अन्बॉक्स करते हैं बाकी दोस्तो इसके जो टेक्निकल एस्पेसिफिकेशन है यहाँ पे आप वीडियो को पाउस करके पर सकते हैं बाकी की डीटल दोस्तो हम इसे इन्बॉक्स करके आप लोगों को दिखाते हैं बड़ा बढ़िया दोस्तो यह प्रोडेक्ट है और बहुत ही गजब का यह प्रोडेक्ट है मीनी प्रोजेक्टर तो दोस्तो आईए सबसे पहले हम आपको बता दे हमारी पिछली वीडियो के लगी भागे साली सब्सक्राइबर हैं दोस्तो राफी जी जिनको दोस्तो हमने दिया है फुल एचेडी सट्टप बोक्स आप भी पा सकते हैं हमारे यूटूब चैनल के जरिए तरह तरह के बिल्कुल फिरी में उपहार तो दोस्तो हमारी इस वीडियो को लाइक करें चैनल पे अगर आप नए हैं तो चैनल को आँक बंद करके सब्सक्राइब कर लीजे क्योंकि दोस्तो अच्छाई और बुराई के साथ हम किसी प्रोड़क्ट की अन्बॉक्सिंग करक कुछ इस परकार से ये पैकिंग में आता है तो दोस्तो यहां पे हम इसे साइड में रखते हैं और यहां पे दोस्तो देख सकते हैं यहां पे बहुत सारे समान निकलेंगे दोस्तो आप लोगों को मैं बता दूँ बहुत सारे समान यहां पे निकलने वाले हैं तो दोस्तो यहां पे इस projector को यह कुछ इस परकार से डबे में रहता है और यहां से दोस्तो हम इसे निकालते हैं यहां पे दोस्तो आप लोग देख सकते हैं एक यहां पे इसके tools हैं जिसमें power adapter होगा, stand होगा और भी बहुत सारी चीज़े होगी अब दोस्तो यह box मेरा खाली हो गया इसे ह हम side में रख देते हैं दोस्तो यह रहा दोस्तो बहुत बढ़ियां बहुत गजब projector है इसी projector से दोस्तो आप लगभग दोस्तो दस फित लंबाई में आप कोई भी फिल्म को देख सकते हैं तो चलिए दोस्तो हम इसे यहां पे रखते हैं आप इसके जरीए game भी attach करके game भी ख दिखा देते हैं सारी चीजों को यहां पे निकाल देते हैं दोस्तो यहां पे दोस्तो आप देख सकते हैं एक आपको projector user guide आपको देखने को मिल जाता है काफी useful है आप इसे पर सकते हैं खैर दोस्तो इसे हम side में रखते हैं अब दोस्तो यहां पे एक adapter इसका मिल जाता है जि इसका adapter है थोड़ा सा weight है इसका weight है जो setbox के adapter होते हैं उनसे थोड़ा सा ज़्यादा weight है तो ऐसा लगता है कि quality इन्होंने दिया है इसमें यहाँ पर दोस्तो एक HDMI cable मिल जाता है आप लोग देख सकते हो यह रहा दोस्तो HDMI cable यहाँ पर यह देख सकते हैं HDMI cable है तो यह भी ठीकी ठाक है यहाँ पर दोस्तो आपको इस projector को का stand मिल जाता है यहाँ पर देख सकते हैं आप लोग यह projector का stand है यहाँ पे इसको आप कुछ इस परकार से यहाँ पे रख सकते हैं इस टैंड है यह काफी अच्छा इस टैंड है दोस्तो और यहाँ पे दोस्तो यह जो रिमोट है काफी अच्छा यह भी रिमोट मिल जाता है छोटा सा रिमोट है और इस remote के जरीए दोस्तों आप इसे control कर सकते हैं काफी मतलब बेहतरीन आपको ये remote देखने को दोस्तों मिल जाता है और छोटा है अब बढ़िया है ये remote हमें देखने को मिला तो ये दो रहा है दोस्तों इसके साथ के जो tools हैं सारी चीजें हैं इसे हम करते हैं unbox आईए दोस्तों फटा फट देख सकते हैं कितना गजब ये projector है यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग और इसमें audio का हमें लग रहा है ये speaker आपको यहाँ पे दिया गया है आप देख सकते हैं इसमें inbuilt speaker भी है साथ ही दोस्तों हम इसके आगे का look दिखा देते हैं और ये देख सकते हैं आप लोग ये आगे का lens है इस projector का आप लोग देख लीजए आगे का ये lens है और काफी अच्छा लग रहा है नहीं काभी बढ़िया ये लग रहा है में और यहां पे दोस्तों जो ये stand है stand को लगाया जाएगा इसके लिए ये है बाकि इसके जो specification है इसकी जो details है देख सकते हैं model नंबर वगएरा सारी चीज़े यहां पे लिखी हुई है बात करते हैं दोस्तों इसके back side में उपर screen side के बताएंगे हम आपको यहां पे earphone आप लगा सकते हैं यह 5 bolt in का option है HDMI का port आपको यहां पे लगा सकते हैं लेकिन यह 5 bolt in है लेकिन adapter कितना है भी दिया है यह बात सोचने वाली है और 5 bolt है हमने दो समझा 12 bolt का होगा यह HDMI का है USB का है IR sensor आपको एक इधर भी मिल जाता है और एक इधर भी मिल जाता है यह दोनों side से काम करता है memory card लगा सकते हैं आप DC इनका option है यह 5 bolt in यहां से भी दिया है उसके बाद इस type का भी अगर आपके पास adapter है जैसे mobile के charger वगरा होते हैं उससे भी आप कर सकते हैं चला सकते हैं बाकि यहां पे भी है और यह मैं आपको यहां पे सही बता दू क्या है यह 12 bolt का adapter है यहां पे की हो तो यहां पे देख सकते हैं पावर का बटन है यह आपे डाउन और यह बीच का बटन है तो यह देख सकते हैं आप लोग बड़ा गजब का दोस्तों यह product मेरे को लगा काफी हतेली से छोटा है अब इस project के लिए इस projector को क्यों बनाया गया यह चीज थोड़ा सा यहां पर गौर करनी वाली बात है जैसे कि educational कुछ प्रोग्राम होते हैं किसी को फाइल सब्मीट करनी होती है या स्कूल वगारा में कुछ ऐसे फंसन होते हैं जिसमें बच्चे अपने आर्ट को दिखाते हैं तो यह projector उसी के लिए है बस pen drive इसमें लगाईए और अपने project को दिख दिखा दीजिए वैसे बहुत सारे लोग इसका यूज सेटप बॉक्स टीबी और चलाने में भी लगाते हैं तो आइए से हम सबसे पहले यहां पर लगा देते हैं यह बहुत अच्छा दिया है कि आप कहीं से अच्छी तरीके से लगा सकते हो तो इसको मैंने यहां पर आराके दिखाता हूं तो दोस्तो आप लोगों को दिखाने के लिए मैंने इसके सामने एक फुम लखा है और यहां पर दॉस्तों देख सकते हैं इसको हमें light बुझा के इसको पूरी detail हम आपको बताते हैं तो दोस्तों आप लोग देख सकते हैं प्रोजेक्टर हमारा यहां पे है और देखिए दोस्तों आप लोग देख सकते हैं आप लोगों को मैंने phone दिखाया ही था यहां पे दोस्तों देख सकते हैं इतना दूर हम ले जाएंगे फोटो बढ़ती जाएगी और इसकी जो क्वाल्टी है वो जब जस्त होती जाएगी तो दोस्तों हम इसे नस्दीक से दिखा देते हैं आपको यहाँ पर देख सकते हैं मैं इसको एकनम दूर ले जा रहा हूं और जितना ही मैं दूर ले जाओंग और इसकी जो क्वाल्टी है वो बढ़ती जाएगी तो दोस्तों यह मीनी प्रोजेक्टर आप कहीं पर भी किसी प्रकार के दिवाल पर आप चला सकते हैं यह उपर देख सकते हैं आप लोग यह देख सकते हैं आप लोग कितना जबर्जस्त हमारे पास चल रहा है तो यह खै quality बहुत अच्छी आएगी दोस्तो तो दोस्तो इस वीडियो में एक मिनट का और मैं टाइम आप लोगों से लूँगा और मैं आप लोगों को इसको बड़ी दिवाल पे चला के दिखाने वाला हूँ यानि कि दोस्तो दस बाई लगभग पांच में लगभग लगभग मैं आपको दिखाने वाला हूँ कबने काफी बड़ी दिवाल पे मैं आपको दिखाने वाला हूँ दोस्तो आप लोग देख सकते हैं यह हमारी जो green screen है इस पे मैं चला रहा हूँ लेकिन फिर भी दोस्तो बड़ा first class आ रहा है यहां पे दोस्तो देख सकते हैं हमारे पास जो set up box है वहां पे दोस्तो यह देखें टीवी चैनल्स पूरे जो भी चीटीवी चैनल्स आप यहां पे चलाना चाहें गेम चलाना चाहें दोस्तो वो आपको देखने को मिल जाएगा तो दोस्तों यहां पर देख सकते हैं डीडी का यह हमारे पस प्रोग्राम चल रहा है आप लोग देख सकते हैं और जो इसकी फ्लैस है यहां से जाती है दोस्तों यह देखिए आप लोगों को मैं फ्लैस भी दिखा दूँ यह देख सकते हैं आप लोग अधर मेरा सेटप बॉक्स रखा हुआ है तो मतलब दोस्तों यह काफी अच्छा है इसे आप खरीच सकते हैं और आप कहेंगे आप लोग कि इसका लिंक तो दोस्तों इसका लिंक जो है इसी वीडियो के डिस्केप्शन में आपको मिल जाएगा औ अपने दोस्तों में दोस्तों इसे सेर जरूर कीजेगा ताकि दोस्तों हमारी ऐसी लेटेश्ट खबर आप सबको मिलती रहे और नई टेक्नलोजी रिलेटिव जो वीडियोज हैं आप सबको जल से जल अच्छी तरीके से मिलती रहें जहांपर सच्चाई और इमंदारी के स दोस्तों वीडियो बनाई और दिखाई जाती है धन्यवाद दोस्तों वीडियो देखने के लिए